नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं कैटल फ़ीड कॉन्सन्ट्रेट के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। भारत पशुओं के विभिन्न प्रकार के प्रजातियों से संपन्न जेनेटिक देश है और विश्व वर्ल्ड में पशु संसाधन का ग्यारह प्रतिशत वर्ल्ड लाइव स्टॉक पॉपुलेशन हिस्सा जो है भारत में है। भारत भैंस की आबादी में पहला और गाय और बकरी के आबादी में दूसरा स्थान है और भेड़ के आबादी में तीसरा और चिकन की आबादी में पांचवा स्थान है। भारत में डेयरी व पशु देखभाल पर एक नज़र डालते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पशु व्यवसाय की सफलता काफ़ी हद तक उनके डाइट आहार पर निर्भर है, जिससे आदर्श रूप से 60 परसेंट गीला और 40 परसेंट सूखा डाइट आहार होना चाहिए। पशुओं के स्वस्थ रहने के लिए हरा चारा, सूखा चारा आहार के साथ ही कई पोषक तत्व और विटामिन्स की आवश्यकता होती है। साथ ही पशुओं का आहार पूर्णतः उनके वज़न पर निर्भर करता है, जिससे उनकी पोषण संबंधी समस्याएँ या आवश्यकताएँ बहुत विशेष होती है। उदाहरण के तौर पर एक गाय जिसका वज़न 500 किलोग्राम है, उसको एक दिन में 13.2 किलो ग्राम आहार दिया जाना चाहिए, जिसमें निम्न चीज़ों का समावेश होना चाहिए। 500 किलो animals का जो डाइट है 13.2 किलो होना चाहिए, जिसमें carotene तिरपन एम जी मिलीग्राम, 15 gram phosphorus, 0.3 gram 0.3 K G digestible crude protein, 0.5 K G dry feed, 3.7 K G total digestible nutrition और 20 ग्राम calcium, 21 IV vitamins. लेकिन बहुत ही कम किसान है जो अपने पशु को इतना संतुलित आहार देने में सक्षम है। परिणाम स्वरूप भारत में पचासी प्रतिशत डेयरी गायों को आहार में क्रूड प्रोटीन नहीं मिलता है। सत्तर परसेंट डेयरी गायों को आहार में calcium और phosphorus नहीं मिलता है। एक अध्ययन के अनुसार भारत में पाँच करोड़ पचास मिलियन काउ डेयरी में अमान्य रूप से, असामान्य रूप से पीड़ित है। पोषक तत्वों की ऐसी कमियाँ दूध उत्पादन को कम कर देती है, जिसकी पूर्ति के लिए पशुओं को ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन भी दिया जाता है।
इस हार्मोनल सप्लीमेंट्स के मदद से तुरंत दूध उत्पादन तो बढ़ जाता है, परंतु पाँच से छः साल में पशुओं की क्षमता खत्म हो जाती है। पशुओं के देखभाल के इन पहलुओं को ध्यान में रखते हुए ऐसे समाधान की ज़रूरत है जो पशु को पोषण दे और उन्हें लंबे समय तक स्वस्थ एवं लाभकारी बनाए रखे। हेल्दी क्वालिटी न्यूट्रिशन प्रोडक्टिव पोषक तत्वों के इन्हीं कमी को पूरा करने के लिए, पशु को पोषक तत्वों को पूरा करने के लिए minerals, vitamins, phosphorus, protein, calcium, probiotic proteins, probiotic का संगठन से आहार का निर्माण करना चाहिए। इस तरह का दाना mixture milk plus fat plus protein बढ़ाने में मदद करता है। इस तरह का दाना मिक्सचर पशुओं के प्रत्येक घटक पशुओं के विशिष्ट आवश्यकता को पूरा करता है। Vitamin A build immunity, vitamin D three better bone health, vitamin E fights stress और विटामिन ए माइक्रोबियल अटैक के खिलाफ प्रतिरक्षा प्रदान करने में मदद करता है। विटामिन डी थ्री मिनरल के अवशोषण को बेहतर बनाता है, जिससे पशुओं के हड्डियों मजबूत बनी रहती है। विटामिन ई प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद करता है, तनाव से लड़ने में मदद करता है और प्रजनन क्षमता को बढ़ाता है। विटामिन सी भोजन के पाचन क्रिया को बेहतर बनाता है। मिनरल एवं मिनरल एवं फेस सप्लीमेंट्स मजबूत हड्डियों के निर्माण में सहायता करते हैं और बेहतर पाचन को बढ़ावा देते हैं। प्रोटिबल्स प्रो प्रोबायोटिक्स प्रोबायोटिक्स अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देने में मदद करता है, भोजन के पाचन को बढ़ावा देने में, जिसके कारण दूध उत्पादन बढ़ जाता है। प्रोबायोटिक्स का बहुत ही अहम रोल है। ये एक इम्यूनिटी मॉड्यूलेटर है, अंततः पशु के स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है और उसके आगे की नस्ल को भी बेहतर बनाता है। शतावरी एक उत्कृष्ट गैलेक्टोगोन है जो स्तनपान कराने वाले पशु दूध उत्पादन को बढ़ाता है। मेथी पशुओं की मांसपेशी में निर्माण में मदद करता है, साथ ही मॉलिक्यूल्स प्रोटीन रिच मिल्क बढ़ाने में मदद करता है। Cattle feed concentrates plus C F C पशुओं को सुबह और शाम पाँच ग्राम खिलाने से इसका अच्छा बेनिफिट मिलता है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। Vaishnavi ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आप लोगों की सहायता से हम आपको डेयरी फार्म के बारे में एवं इसके प्रबंधन में जानकारियाँ देते रहते हैं, जो बायो आने वाला समय में आपको फीड, इन सब के बीच में आपको किन चीज़ों का ध्यान देना है। आपको जो है आहार में अगर हरा चारा पूरा नहीं हो पा रहा है तो आप साइलेज का निर्माण करें। और Vaishnavi ऑर्गेनिक डेयरी फार्म आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता है। वाचिंग वीडियो लाइक एवं शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।